Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज तक, मैं हूं रजत देवगन। बाजार में आज जबरदस्त उतार चढ़ाव के बीच हुआ है कामकाज। एक मेजर ट्रिगर पॉइंट जो बाजार के पास आज था वो था यूएस के इन्फ्लेशन के आंकड़े। 9.1% महंगाई दर जून महीने में यूएस में दर्ज हुई है और 9% से ज्यादा की महंगाई दर अपने आप में ही बहुत बड़ी टेंशन, बहुत बड़ी सरदर्द की बात है। आप देख रहे हैं बिज़ तक पे मार्केट अपडेट, लेकिन एक स्पेशल ऑफर है आपके लिए, वो है 5paisa की ओर से। डाउनलोड कीजिए 5paisa app, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टाइप कीजिए coupon code LT150 और पाएं एक्साइटिंग ऑफर्स। 5paisa के जरिए आप किसी भी इक्विटीज, Mutual Funds और आईपीओ में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी 0% ब्रोकरेज और फ्लैट ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर पर। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app. अब तो सबको पता है निवेश हुआ आसान और लाभदायक। Happy trading and investing. लेकिन इसके बावजूद कल हमने देर रात एसजीएक्स nifty को रिकवर होते देखा और आज जब बाजार खुले तो एशियाई बाजारों का सेटअप थोड़ा थोड़ा ठीक होता नजर आया, तो बाजार ने चौंका दिया और तेजी के साथ खुल गया भारतीय बाजार। जी हां, आज के दिन की जो ओपनिंग थी वो 16,018 के लेवल पे हुई और उसके बाद धीरे धीरे करके और पिकअप हो गए। 16,070 आज के दिन का हाई लगा दिया, लेकिन क्योंकि थी वीकली एक्सपायरी तो दो तरफा चाल दिखा गया बाजार, ऊपरी स्तरों पर बिकवाली हो गई और जैसे ही 11 बजे फिर से 16,000 का लेवल टूटा तो उसके बाद तो मंदड़िए हो गए हावी और जबरदस्त तरीके से बाजार पर दबाव बनाते चले गए। आज के दिन का लो लग गया 15,858 का, लेकिन अंत में जाते जाते रिकवर भी कर गए। क्लोजिंग थी आज 15,938 की। कुल मिलाकर उठापटक के बीच 28 अंक गवा दिए nifty ने क्लोज टू क्लोज बेसिस पे, लेकिन आज जो एक रेंज थी nifty की वो थी 212 अंकों की और आज इंट्राडे रेंज nifty बैंक की लगभग 470 अंकों की थी। nifty बैंक 176 अंक क्लोज टू क्लोज बेसिस पे गिरता हुआ नजर आया, 34,651 के लेवल पे बंद हुआ है और sensex 98 अंक गवाकर 53,416 लेवल पे बंद होता हुआ नजर आया। एडवांस डिक्लाइंस 21 शेयर्स nifty के हरे निशान में, 29 शेयर्स लाल निशान में बंद हुए हैं। nifty गेनर्स पे आज फिर से नंबर आया फार्मा स्टॉक का, जिसमें सन फार्मा आज दिन भर स्टॉक पे बेट लगती नजर आई। कोई भी गिरावट चेज हो रही थी खरीदारी करने के लिए, लगभग 2.5% चढ़ा है। इसके अलावा डॉक्टर रेड्डीज लगभग 2% चढ़ा है। ओएनजीसी में सरप्राइज मूव आ गया और 2.25% ये तेज हो गया और कोटक महिंद्रा बैंक और मारुति जैसे स्टॉक्स में आज एक्शन तेज था। बैंकिंग में एक ही स्टॉक पे सभी ट्रेडर्स नजर गड़ाए हुए थे, वो था कोटक महिंद्रा बैंक, 1.5% की चाल पकड़ गया। लेकिन गिरा भी आज बैंकिंग क्षेत्र में एक्सिस बैंक 1.5% कमजोर हुआ है और nifty का टॉप लूजर है। इसके अलावा आईटी का तो बुरा हाल है, एचसीएल टेक्नोलॉजीज, टेक महिंद्रा, ये दोनों ही स्टॉक्स टूटे हैं 1.25% से 1.5% के आसपास। साथ ही साथ हीरो मोटोकॉर्प और एसबीआई जैसे स्टॉक्स पर भी आज गिरावट देखने को मिली। सेक्टर स्पेसिफिक आज निजी क्षेत्र के बैंक्स, पीएसयू बैंक्स, आईटी, ये तीन ऐसे तबके थे जो बाजार में बहुत कमजोर थे। कैनरा बैंक 4% लुढ़का है, आईओबी लगभग 3% कमजोर हुआ है, bank of Baroda, Indian bank, union bank और एसबीआई जैसे स्टॉक्स में आज लाल निशान की क्लोजिंग है। और निजी क्षेत्र के बैंक्स में भी दबाव था, जिसमें आरबीएल बैंक 2.25% टूटा, एक्सिस बैंक 1.5%, Bandhan bank, federal bank, ICICI bank और एचडीएफसी बैंक में आज गिरावट देखने को मिली। आईटी का तो दिन आज ही नहीं, पिछले कुछ दिन ही खराब हैं और आज जो स्टॉक टूटे हैं अक्रॉस द बोर्ड बिकवाली देखने को मिली है, चाहे वो लार्ज कैप स्टॉक्स हो या फिर मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक्स, सभी में ही आज दबाव बनता हुआ नजर आया। माइंडट्री के नतीजे ठीक थे, इनफैक्ट ब्रोकिंग हाउसेज की कमेंट्री उतनी सॉलिड नहीं आई। माइंडट्री आज चार परसेंट टूट गया, एल एन टी इन्फोटेक तीन परसेंट टूटा है, Coforge, L N T technology services, H C L tech, Mphasis जैसे स्टॉक्स में सवा एक परसेंट से दो परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। Energy stocks, oil and gas space में आज खरीदारी हुई है। एनर्जी में जो चढ़ा है उसमें है अदानी ट्रांसमिशन, आज के दिन में जो पलटा तो आठ परसेंट की छलांग लगा गया। ओएनजीसी और रिलायंस इंडस्ट्रीज एक बार स्पाइक अप आ गया था, क्योंकि दिन के दौरान सूत्रों के हवाले से खबर थी कि पंद्रह जुलाई यानी कि कल हो सकता है कि सरकार की एक बैठक हो जिसमें विंडफॉल टैक्स गेन को दोबारा रिवाइज करने पर विचार किया जाए। ये एक सूत्रों के हवाले से खबर आई थी और जैसी खबर आई हमने देखा ओएनजीसी और रिलायंस इंडस्ट्रीज में एक स्पाइक अप आता हुआ नजर आया। अभी सरकार ने कोई भी इस पर टिप्पणी नहीं की है। गेल, आईओसी, ये स्टॉक हरे निशान में बंद हुए हैं। ऑयल एंड गैस स्पेस में अदानी टोटल का नंबर आया छह परसेंट, ये चढ़ गया। पेट्रोनेट एलएनजी आज ये था फ्लेवर मार्केट में लगभग चार परसेंट चढ़ा है। एचपीसीएल का स्टॉक तीन परसेंट चढ़ा है। जीएसपीएल, ओएनजीसी, गेल, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जहां पर एक्शन स्ट्रॉन्ग पड़ता हुआ नजर आया। फार्मा पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बाजार पर जो पकड़ मजबूत हुई है वो है फार्मा की। बाजार लुढ़क रहा है लेकिन फार्मा चल रहा है। कॉन्ट्रा मूव्स देखने को मिल रहे हैं। सन फार्मा तो चढ़ा ही, nifty का टॉप गेनर था। इसके अलावा नाटको फार्मा सवा दो परसेंट उछला है। Alkem, doctor Reddy's, Laurus labs, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जहां पर एक्शन स्ट्रॉन्ग था और पौने दो परसेंट तक की तेजी बनती हुई नजर आई। एफएनओ गेनर्स में पेट्रोनेट एलएनजी को पाएंगे आप, पौने चार परसेंट उछला है। भारत फोर्ज का एक्शन स्ट्रॉन्ग था, तीन परसेंट चढ़ा। एचपीसीएल, सन फार्मा और मैकडोवल जैसी जो कंपनियां हैं इनके स्टॉक्स वायदा कारोबार पे बहुत एक्टिव थे। एफएनओ लूजर्स में मिड कैप आईटी का तो सुपड़ा ही साफ हो गया। बिरला सॉफ्ट आठ परसेंट टूटा है, परसिस्टेंट सिस्टम साढ़े चार परसेंट टूटा। आज पीएसयू बैंकिंग बास्केट में कैनरा बैंक में वायदा कारोबार पर नेगेटिव ट्रेड्स बहुत ज्यादा हो रहे थे। माइंट्री चार परसेंट लुढ़का है और जुबिलेंट फूड वर्क्स पौने चार परसेंट टूटता हुआ नजर आया। मिड कैप गेनर्स की सूची अभी भी बहुत लंबी है, काउंटर स्पेसिफिक बेट्स लग रही हैं और आज जो तेजी पकड़ी है उसमें एक स्टॉक है बटरफ्लाई गांधीमती, बीस परसेंट का अपर सर्किट इस स्टॉक पे देखने को मिला। नतीजे शानदार कंपनी ने पोस्ट किए। साथ साथ एक और स्टॉक चढ़ गया, वो था स्टोव क्राफ्ट, जो इसी कैटेगरी से जुड़ी हुई कंपनी है। इसके अलावा न्यूलैंड लैब साढ़े आठ परसेंट चढ़ा है, गरवारे हाईटेक छह परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया। अदानी ट्रांसमिशन, वेलेंट ऑर्गेनिक्स जैसी जो कंपनियां इनके स्टॉक पांच परसेंट से ज्यादा चढ़े हैं। सीएट, अनुपम रसायन लगभग पांच परसेंट, पौने पांच परसेंट चढ़ते हुए नजर आए। शैफलर इस स्टॉक में था एक्शन और स्टोव क्राफ्ट में बता ही चुका हूं, इस स्टॉक में बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन लेटर हाफ में बनता हुआ नजर आया, साढ़े चार परसेंट उछला है। हाउस होल्ड अप्लायंसेस से जुड़ी कंपनी है ये। हिंदुस्तान जिंक ने भारी भरकम डिविडेंड की अनाउंसमेंट कर दी, अंतरिम डिविडेंड इक्कीस रुपये प्रति शेयर का दे रही कंपनी। उसके चलते आज एक्शन में था, दिन भर इस स्टॉक में अच्छा एक्शन बना और साढ़े चार परसेंट की ultimately close to close basing पे बढ़त देखने को मिली।
बावन हफ्ते के निचले स्तर पे बहुत सारे जाके स्टॉक टकरा गए हैं, जिसमें बिरला सॉफ्ट है आज तो जो धड़ाम हुआ है ये स्टॉक आठ परसेंट टूट गया आज और एक साल के निचले स्तर पे है। Gland Pharma, HCL Tech, Mphasis, TCS, Wipro, तमाम आईटी स्टॉक्स एक साल के निचले स्तर पे हैं। एनएमडीसी का स्टॉक आज साढ़े तीन परसेंट टूटा है और एक साल के निचले स्तर पे है। बाजार बंद होने के बाद एसीसी के मच अवेटेड रिजल्ट्स आए हैं क्वार्टर टू कैलेंडर ईयर 22 के। वाई एन वाई बेसिस पे नतीजे देखिए आप, मुनाफे के फिगर 569.4 करोड़ से घटकर सीधा 227.35 करोड़ रही है, 60% का डेंट पड़ा है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे तीन सौ छियानवे करोड़ का मुनाफा जो कंपनी पोस्ट करेगी, उससे भी कमजोर मुनाफा कंपनी ने पोस्ट किया। और कंपनी कह रही है क्योंकि फ्यूल लागत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इसका नतीजों पे इंपैक्ट पड़ा है, मुनाफे पे और कामकाजी मुनाफे पर भी। आय जो है वो तीन हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ से बढ़कर चार हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ पहुंची है, पंद्रह परसेंट का जंप है, ये हमारे हमारे अनुमान के आसपास है। चार हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन कामकाजी मुनाफा प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो जाती है। 869.4 करोड़ से घटकर 426.2 करोड़, इक्यावन परसेंट की गिरावट है। 448 करोड़ का अनुमान था, हमारे अनुमान से कम है। मार्जिन बिल्कुल स्क्वीज हो गए हैं, 22.38% से घटकर 9.54%, तो मार्जिन भी साफ हो गए। 10.29% हम अनुमान लेकर चल रहे थे और उम्मीद यही थी कि सीमेंट के नंबर्स जो हैं सेक्टर के इस तिमाही में कुछ ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं रहने वाले हैं। एसीसी का स्टॉक फिर भी संभल सकता है क्योंकि इसमें ओपन ऑफर खुला हुआ है अदानी ग्रुप का, इसके चलते कोई बहुत बड़ी हलचल एसीसी के स्टॉक में एक्सपेक्टेड नहीं है। हाल फिलहाल में एक रेंज में कर रहा है कामकाज। लेकिन अगर नतीजों को समराइज किया जाए तो मुनाफा बिलो एक्सपेक्टेशन है, आय इन लाइन है, एबिटा बिलो एक्सपेक्टेशन है और मार्जिन भी अनुमान से कम है। अब आगे क्या होगा देखिए, कल मैक्रो नंबर्स पे देखोगे तो कल चाइना के क्वार्टर टू जीडीपी फिगर्स आने हैं और देखते हैं यहाँ पर क्या आउटकम निकल के आता है। अमेरिका में अब बड़ी फाइनेंशियल कंपनियां, बैंक्स के नतीजे हैं, जैसे आज जेपी मॉर्गन चेज अपने नतीजे जारी करेगा, फाइनेंशियल सेक्टर पे असर आएगा, और कल सिटी ग्रुप, वेल्स फार्गो, इन कंपनियों के नतीजे हैं तो क्लोजली ट्रैक हो रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति खाड़ी देशों के दौरे पे हैं और इसका एक बड़ा असर क्रूड के बाजार पे पड़ सकता है, पड़ भी रहा है। हमने देखा है कि कच्चा तेल सतानवे डॉलर के आसपास कर रहा है ट्रेड। हो सकता है अगर गिरावट और गहरा जाए तो भारतीय बाजारों के लिए एक बूस्टर डोज बन जाए। और आ, अमेरिकी राष्ट्रपति की अगर आप ट्वीट स्टेटमेंट्स कल के सत्र में देखोगे, ट्विटर स्टेटमेंट्स, तो उन्होंने यही कहा था कि जो इन्फ्लेशन नंबर बहुत ज़्यादा आए हैं उसमें बैक डेटेड डेटा है। अभी हाल फिलहाल की जो गिरावट हुई है नेचुरल गैस में, क्रूड में, उसको ये सही तरीके से नहीं रिफ्लेक्ट कर रहा है और इसलिए आपको 9.1 परसेंट के इन्फ्लेशन फिगर्स आते हुए नजर आए हैं। देखना होगा कि क्रूड का बाजार कैसे पैन आउट होता है। डॉलर के मुकाबले रुपया लगातार टूटता चला जा रहा है, 80 के स्तर तक पहुंच गया है, बेहद करीब 80 के स्तर के बेहद करीब, तो उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट आप देख रहे हो इक्विटी मार्केट पे। कोई भी उछाल आ रहा है तो ट्रेडर्स कर रहे हैं बिकवाली। रुपया संभल गया तो समझिए बाजार भी संभलता हुआ नजर आएगा। अच्छा, स्टॉक स्पेसिफिक भी हलचल रहने वाली है, जिसमें लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का शेयर रहेगा रेडार पर, क्योंकि कंपनी ने much awaited Indian embedded value के आंकड़े रिलीज कर दिए हैं और इंडियन एम्बेडेड वैल्यू एलआईसी की है 5.4 लाख करोड़ रुपीस। इसके हिसाब से भी ये शेयर अपने पीयर्स के मुकाबले सस्ता है, क्योंकि प्राइस टू एम्बेडेड वैल्यू का रेशियो बैठता है 0.84 टाइम्स के आसपास, जो कि अपने दूसरे जो प्लेयर्स हैं उनके मुकाबले कम है। सस्ता तो है ये स्टॉक, लेकिन और भी कई मुद्दे हैं, जैसे बाजार में जिस तरीके की वोलेटिलिटी देखने को मिल रही है तो एलआईसी का एलआईसी को उसका भी असर एक देखने को मिलता है, क्योंकि एलआईसी का बहुत बड़ा एक्सपोजर जो है वो stock market के ऊपर भी है और साथ साथ कंपनी कैसे नतीजे पोस्ट करती है, कैसे ग्रोथ आउटलुक कंपनी मैनेजमेंट बताती है, इन तमाम मुद्दों को बहुत क्लोजली ट्रैक किया जा रहा है। स्टॉक स्पेसिफिक फेडरल बैंक पे नजर रहेगी, नतीजे आने वाले हैं। जेएसपीएल के कल नतीजे आएंगे, एलएनटी टेक्नोलॉजी सर्विसेज के नतीजे आएंगे, ओबरॉय रॉयल्टी कल नतीजे पेश करेगी, तो ये कंपनियां रहेंगी रडार पर। चार दिनों से लगातार बाजार फिसल रहा है। आठ जुलाई को हाई लगा था 16,220 का, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि प्रॉफिट बुकिंग जो गहराई है, आज के दिन का लो लग गया है पंद्रह हज़ार आठ सौ अट्ठावन का। तो वन वे ट्रैक पे टूटे तो हैं, लेकिन इन लेवल्स पे बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन्स निकल के आते हैं। कोई भी बड़ी डेवलपमेंट वर्ल्ड मार्केट पे हो गई ना तो यहाँ से पलट भी सकता है बाजार। इंपॉर्टेंट लेवल्स पे है, रिजल्ट सीजन ऑन है, बड़ी कंपनियों के नतीजों को क्लोजली ट्रैक किया जा रहा है, तो थोड़ा कॉशियस रहिए, लेकिन बाजार सपोर्ट जोन पे है, इसको नकार नहीं सकते हो। पंद्रह हज़ार आठ सौ, पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास इंपॉर्टेंट लेवल है, नीचे एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहे हैं, और ऊपर सोलह हज़ार पचास, सोलह हज़ार एक सौ का लेवल एक हर्डल, एक रेजिस्टेंस की तरह मार्केट के लिए काम कर रहा है। तो एक रेंज में ही करेंगे कामकाज, लेकिन बड़े इकोनॉमिक डेटा, रुपए की चाल, क्रूड की चाल पर नजर रहेगी और देखते हैं बाजार किस करवट बैठता है। पर फिलहाल एक रेंज बाउंड सेशन की ही उम्मीद की जा सकती है।